केंद्री ग्रह मंत्री अमित शाह ने कहा सपा बस्पा में एक जाती का विकास हुआ केंद्री ग्रह मंत्री अमित शाह ने कहा सपा बस्पा के राज में कभी समाज का विकास होता था क्या सपा आती थी तो एक जाती का विकास होता था बसपा आती तो दूसरी जाती का विकास होता मोदी जे आए तो सब का साथ सब का विकास हो रहा है नवभारत समाचार हर्दोई से अमित कुमार राठोर के रिपोर्ट मेरे साथ बोलिये भारत मता की क्यों भाई हर्दोई वालों की आवाज को क्या हो गया है मदारी पासी की भूमी के हर्दोई की आवाज ऐसी होगी क्या मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए अरे अंत तक उठाईए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुट्टी भीचे और प्रचंदा वाद से बोलिये भारात मता की भारात मता की भारात मता की मंठ पर उपस्तित उत्तर प्रदेश के उपमुख्य मंत्री श्री दिनेश सर्माजी हमारे नेता यहाँ पर उपस्तित बाई जतीन प्रसाद जी यहाँ उपस्तित निरत सिखर जी असोख बाजपाई जी जिनके आगरा से मैं आज यहाँ पर आया हूँ ऐसे भारतिय जनता पार्टी के नेता नरेश अगरवाल जी जय प्रकास रावत जी असोख रावत जी माध्यवेंद्र प्रताप सिंग जी रजनी तिवारी जी नितीन अगरवाल जी स्याम प्रकास जी प्रबास कुमार जी आशू जी रामपाल वर्मा जी राज कुमार अगरवाल जी अंजूबाला जी और आज यह हर्दोई की विसाल जनसभा में आए हुए प्यारे भाईयों महनों माताओं और मेरे जीगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों मित्रों आज मैं हर्दोई की भूमी पर आया हूँ यह भूमी दस अवतार में से दो-दो आउतारों की भूमी है इसलिए इसको हर दोई कहते हैं भगवान नर्सिंग और भगवान वामन के साथ जुड़ी विये धर्ती को मैं बार-बार प्रणाम करता हूँ मित्रों यह भूमी स्वातंत्र से जान नहीं मदारी पासी और देवू पासी की भूमी है पत्मस्री बचने स्त्रिपाजी की भूमी है और यह भूमी गंगा और गोमती के बीच के पवित्र भूमी है मित्रों यह भूमी को प्रणाम करकर मैं मेरी बात की सिरुवात करना चाहता हूँ अभी मैं हर्दोई में से निकल रहा था मेरे घर से एरपोर्ट की तरह मुझे कुछ जर्नालिस्ट पुछ रहे थे कि अमिद भाई उत्तर प्रदेश के अंदर क्या होगा मैंने उनको कहा हर्दोई की रेली देख लो जवाब मिल जाएगा उत्तर प्रदेश में क्या होगा अब वो सज्जन देख रहे हैं नहीं देख रहे हैं मुझे मालूम नहीं है मगर मैं देख रहा हूँ जहां तक नजर पहुंती है मुंड ही मुंड दिखाई पड़ते हैं मिप्रोई यह भगवा महासागर इस बात का परिचायक है कि फीर से उत्तर प्रदेश में मोदी जी के नेत्रुत में तीन सो से ज्यादा सीटों के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने वाली ही मुझे बताओ हर्दोई वालो कोई फुल्टोस गेंट डालेगा तो अच्छा बल्ले बाद चौका लगाएगा या नहीं लगाएगा जोर से बोलो लगाएगा या नहीं लगाएगा पीछे वाले बोलो लगाएगा या नहीं लगाएगा मुझे बताओ बई, 2014 में उत्तर प्रदेश में कौन जीता, 14 में कौन जीता बताओ, भागपा जीती या नहीं जीती, 17 में कौन जीता, 19 में कौन जीता, और 22 में कौन जीतेगा, ये चौथी लगातार विजय, सपाबस्पा का सुपड़ा जाप करने वाली विजय होनी चाहिए में, क्यूंकि मैं आज सभी हर दो इवासियों को पूछना चाहता हूँ, सपाबस्पा के राज में कभी सभी समाजों का विकास होता था क्या, होता था भई, अरे ऐसे नहीं, जोड़ चे बोलो होता था, होता था, सपा आती थी, तो एक जाती का विकास करती थी, बस्पा आती थी, तो दूसरी जाती का विकास करती थी, मुदी जी आए, योगी जी आए, सब कहा साथ?